यूट्यूब दर्शकों को Jayasreenivasan Guruji का नमस्कार। आप सबको Kaala Nirnaya कार्यक्रम के लिए स्वागत सुस्वागत है। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। जय सिद्धि विनायका, जय Sharabeshwara, जय अगस्त्य महर्षि, जय महावतार बाबा, जय श्री राम, जय भारत। दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं ना? आज हम बात करने जा रहे हैं मकर राशि से शनि स्वामी कुंभ राशि जा रहा है। मकर राशि का स्वामी है शनि, कुंभ राशि का स्वामी भी शनि है। मकर राशि छोड़ के कुंभ राशि प्रवेश कर रहा है। शनि हमको क्या क्या करेगा इसके बारे में सब लोग भयभीत भी हो चुके हैं, बट भयभीत होने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो न उसमें शनि भगवान का संचार है ना, वो बहुत बुरा नहीं करेगा किसी को भी। बट क्या करे, शनि करके शनि करके बोलने से ये डर जाते हैं सब लोग, भयभीत हो जाता है। सो ये होने का ज़रूरत नहीं है। अभी हम बोल रहे जा रहे हैं क्या क्या उपाय किया तो सब लोगों के लिए अच्छे, द्वादश राशि वालों के लिए, जिन राशि वालों के लिए अच्छा है करके देखा तो पहला राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए भाग्योदय का समय है, क्योंकि मकर राशि का स्वामी कुंभ राशि जा रहा है, वो भी द्वितीय स्थान पे जा रहा है। द्वितीय स्थान को हम वाक स्थानम और धनस्थानम करके बोलते हैं। धनस्थान पे जाने से इन लोगों का भाग्योदय हो जाएगा। एक रुपये हमको आना चाहिए करके मकर राशि वाले सोचते रहते हो, दस नहीं, पचास नहीं, सौ रुपये आएगा। इतना अच्छा अच्छा फल मकर राशि वालों के लिए हो जाएगा। सो ये आप ज़रूर देख सकते हैं। उसके लिए तो मकर राशि वालों के लिए पहला राशि अच्छा है। दूसरा राशि मेष राशि वालों डर के हैं, क्योंकि राशि पे राहु आ गया, Guruji क्या करना है करके। अभी मकर राशि से कुंभ राशि जाने वाला, प्रवेश करने वाला शनि इलेवेंथ प्लेस में आ जाता है, ग्यारह ग्यारह स्थान पे आ जाता है। इलेवेंथ प्लेस को हम एकदशा स्थान करके बोलता है, कोटि दोष निवारण हो जाएगा। सो मेष राशि वालों के लिए भी भाग्योदय हो जाएगा। तीसरा राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आठवीं पोजीशन में थी शनि ग्रह, वो भी अष्टम शनि चल रहा था, उनको सब लोग भयभीत थे, डरे हुए थे। अभी नाइन्थ प्लेस में भाग्य स्थान में पहुंच रहे कुंभ राशि पे। सो मिथुन राशि वालों के लिए भी बहुत अच्छा हो जाएगा।
सो दूसरा नाइन राशि से ना नौ राशि से Guruji हम हमारा क्या है, आपका भी अच्छा होगा। अच्छा होने के लिए क्या करना है, ये उपाय के बारे में आप ये काम करने के लिए अभी स्टार्ट कर लो आप, क्योंकि आप सब लोगों के मालूम है घोड़े का पाँव पे बांधे हुआ ये रहता है ना लोह, बहुत पावरफुल लोह है, उसको इंग्लिश में आर्स शू करके बोलते हैं। सो वो ये घोड़े का पाँव में वो डालने का समय नॉर्मल स्टील में रहता है वो आयरन पीस, वो भागते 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 चलते चलते वो ब्लैक कलर में हो जाता है, ब्लैक कलर में ब्लैक आयरन हो जाता है वो। ब्लैक आयरन शनि के लिए बहुत अच्छा फेवरेबल लकी मेटल है, फेवरेबल मेटल है वो हार्स शू को, वो भी ब्लैक कलर का, काला घोड़े का, नहीं तो ब्राउन, ब्राउन और डार्क कलर और ब्लैक घोड़े का आपका हार्स शू मिल गया तो एक अपना दफ्तर का दरवाजे के ऊपर, अपना घर का दरवाजे के ऊपर आप रख देना, फिक्स कर देना। इसके साथ साथ उसको लेकर जाके कोई ब्लैक स्मिथ को दिया तो वो एक बैंगल जैसा बनाएगा, एक रिंग जैसा बना के देगा। सो पुरुष राइट हैंड मिडिल फिंगर पे पहनना, राइट हैंड को एक बैंगल जैसा बना के पहनना, थोड़ा गैप रहना चाहिए। फीमेल्स स्त्री लेफ्ट हैंड मिडिल फिंगर में, लेफ्ट हैंड में एक पहनना। ये हार्स का घोड़े का ये लो से बनाया हुआ आप फिंगर रिंग और बैंगल पहनता है तो जितना जितना राजयोग में जो कुछ अच्छा बोला हूँ उसका दो गुना, चार गुना, पाँच गुना, दस गुना हो जाएगा, आपका अच्छा हो जाएगा, आप सब लोगों का भाग्योदय हो जाएगा। शनि कुंभ राशि प्रवेश करता है ना, वो सभी आप सब लोगों को अच्छा करे करके हम भी सिद्धि विनायक Sharabeshwara स्वामी से प्रार्थना करते। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु, सर्वे जना सुखिनो भवन्तु, वसुधैव कुटुंबकम।